राधे राधे भक्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस channel the power of Om पर। आइए जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ और कैसा रहेगा आपका दिन। तो यह जानने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेवे ताकि रोजाना राशिफल का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जय श्री राम। कर्क राशि वालों को होगा धन लाभ, बढ़ सकते हैं शारीरिक कष्ट, पढ़ें दैनिक राशिफल। सिंह राशि के लोगों को वर्क प्लेस पर समस्या हो सकती है। वहीं मिथुन राशि के लोग बुजुर्गों के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। पढ़ें 6 जनवरी 2023 का दैनिक राशिफल। राशिफल के अनुसार 6 जनवरी 2023 शनिवार को सिंह राशि के नौकरी पेशा लोगों को सावधानी बरतना चाहिए। आपके सहयोगी पीठ पीछे षड्यंत्र कर सकते हैं। मकर राशि के युवा वर्ग को धन से ऊपर ध्यान को महत्व देना चाहिए। जाने सभी बारह राशि वालों के लिए कैसा रहेगा शनिवार 6 जनवरी 2023। मेष, इस राशि के लोग यदि सभी लोगों के साथ तालमेल बनाकर चलेंगे तो ऑफिस की स्थिति सामान्य रहेगी और बॉस भी संपर्क में रहेंगे। व्यापारी वर्ग के लिए आज का दिन मिला जुला रहने वाला है। विंटर वेकेशन में विद्यार्थी वर्ग को रुचिकर कार्यों को करना चाहिए। कोशिश करें कि आपकी प्रतिभा में और निखार आ जाए। ग्रहों का ताप दाम्पत्य जीवन में तनाव पैदा करने वाला चल रहा है और यदि तनाव पहले से है तो आशंका है कि स्थिति और ज्यादा खराब हो सकती है। सेहत की बात करें तो वर्कआउट करते रहना है, इसे किसी भी सूरत में मिस नहीं करना है। वृष वृष राशि के, के लोगों से बॉस हो चुके कार्यों की सूची मांग सकते हैं, इसलिए अपने कामों को नोट डाउन जरूर करते जाए। दुग्ध से संबंधित व्यापार करने वाले को अच्छा मुनाफा हाथ लगने की संभावना दिखाई दे रही है। कंपटीशन की तैयारी करने वाले युवा यदि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर ज्यादा एक्टिव है तो उन्हें अब सेल्फ स्टडी पर ज्यादा फोकस करना है। छोटी छोटी बातों को राय का पहाड़ न बनाएँ और न ही इन्हें लेकर क्रोध जताए, अन्यथा घर का माहौल खराब होने में समय नहीं लगेगा। सेहत की दृष्टि से जो लोग स्किन समस्या से परेशान थे उन्हें इसका हल मिलेगा। आपकी समस्याओं में सुधार होगा। मिथुन, इस राशि के जो लोग टेलीकम्युनिकेशन से संबंधित जॉब करते हैं उनके लिए दिन संतोषजनक रहने वाला है। व्यापारी वर्ग को आर्थिक मामलों में सचेत रहना है, क्योंकि धन आगमन तो होगा लेकिन वह व्यर्थ के कार्यों में खर्च भी हो सकता है। विद्यार्थी वर्ग आलस्य से बचें, क्योंकि आलस्य पढ़ाई के लिए ठीक नहीं है, खासतौर से उन विद्यार्थियों के लिए जिनकी परीक्षा नजदीक है। घर के बुजुर्गों के स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा, उनको किसी प्रकार की चोट चपेट लग सकती है। सेहत में वाहन चलाने वालों को खास ध्यान रखना है। यदि दो पहिया वाहन चलाते हैं तो हेलमेट पहने और यदि कार ड्राइव करते हैं तो सीट बेल्ट पहने।
कर्क। कर्क राशि के लोगों की ऑफिशियल स्थिति सामान्य रहने वाली है। व्यापारी वर्ग को चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। कुछ ऐसी स्थिति बनेगी जिसमें आप कार्यों को लेकर लक्ष्य तो साधेंगे, लेकिन वह आसानी से पूरे नहीं होंगे। युवा वर्ग को सामाजिक धार्मिक अवसरों में भाग लेने का अवसर मिलेगा। कार्यों को आगे बढ़ चढ़कर पूरा कराए। समस्याओं का निदान ढूँढने में परिवार के सभी सदस्यों का सहयोग प्राप्त होगा। सहयोग आर्थिक रूप से भी हो सकता है। सेहत में शारीरिक कष्ट बढ़ सकते हैं, जैसे कमर दर्द, सिर दर्द, बीपी की शिकायत इत्यादि। सिंह सिंह राशि के नौकरी पेशा लोगों के सहयोगी पीठ पीछे षड्यंत्र कर सकते हैं, इसलिए उनसे सतर्क रहना होगा। जो लोग फाइनेंस से संबंधित कार्य करते हैं, उनके लिए दिन लाभ लेकर आने वाला है। ऐसे युवा जो टीचिंग क्षेत्र से जुड़े हैं, उन्हें विनम्रता का परिचय देना होगा। यदि कोई शिष्य एक से दो बार आपसे सवाल करता है तो आपको क्रोधित नहीं होना है। ग्रहों की स्थिति को देखते हुए आपके लिए जरूरी है कि आप ऑफिस और घर के कामों में संतुलन बनाकर चले। सेहत में इस राशि के छोटे बच्चों की सेहत का ध्यान रखें, क्योंकि उनके पेट में दर्द होने की आशंका है। कन्या। कन्या राशि के लोग दिन की शुरुआत में कामों को लेकर कुछ परेशान नजर आएँगे, तो वहीं दिन के मध्य से आपके काम बनने लगेंगे। जो लोग कपड़े का व्यापार करते हैं, उनकी ग्राहकों के साथ नोकझोंक होने की आशंका है। सामाजिक छवि को ध्यान में रखते हुए ग्राहक के साथ बहस करने से बचें। ग्रहों के प्रभाव के चलते युवा वर्ग को छोटी-छोटी बातों पर अधिक क्रोध आ सकता है। क्रोध भी एक ऊर्जा है, इसलिए इस ऊर्जा को जरूरी कामों पर खर्च करें। जो लोग घर से दूर रहते हैं, उन्हें काफी समय के बाद परिवार के साथ समय व्यतीत करने का मौका मिलेगा। सेहत की दृष्टि से यदि आज यात्रा करने की योजना है तो उसे टालना ही उचित होगा, क्योंकि स्वास्थ्य खराब होने की आशंका है। तुला। इस राशि के सरकारी विभाग में कार्यरत लोग कार्यों को पूरा करें, क्योंकि पिछले कार्यों की समीक्षा हो सकती है। थोक व्यापारी मुनाफा कमाने में आज के दिन सबसे आगे रहेंगे। अपनी कमाई का कुछ हिस्सा गरीबों में दान करें तो उन्नति के रास्ते खुलेंगे। यदि विषयों के अध्ययन में समस्या आ रही है तो निसंकोच अध्यापक और बड़े भाई बहन से मदद लें। मां के साथ किचन कार्यों में उनकी हेल्प करें। इसके साथ ही उन्हें अग्नि से अलर्ट रहने की सलाह भी दे। सेहत की बात करें तो फिट रहने के लिए यदि प्रॉपर डाइट लेनी होगी, इसके लिए किसी डाइटिशियन की मदद लेना तो बिल्कुल न भूलें।
वृश्चिक। वृश्चिक राशि के लोगों के लिए आज का दिन महत्वपूर्ण है, इसलिए हाथ आए कार्य को करने में आनाकानी नहीं करनी चाहिए। छोटे और खुदरा व्यापारियों के लिए आज का दिन थोड़ा संघर्षपूर्ण हो सकता है। अन्य दिनों की अपेक्षा आज आपको थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है। युवा वर्ग के लिए आज के दिन आवश्यकता से अधिक हँसी मज़ाक करना आपके लिए महँगा पड़ सकता है। जीवन संगिनी, यदि जॉब करने की इच्छुक हैं तो उन्हें सपोर्ट करें, क्योंकि उन्हें इस ओर सफलता मिलने की संभावना दिखाई दे रही है। ग्रहों की स्थिति को देखते हुए स्वास्थ्य में गिरावट आने की आशंका है, इस ओर सचेत रहे और अपना ध्यान रखिए। धनु धनु राशि के लोगों को कार्यों में लेट लतीफी की आदत में सुधार लाना होगा, यदि ऐसा नहीं किया तो आपकी नौकरी खतरे में आ सकती है। परिस्थिति, चाहे जैसी भी हो, व्यापारी वर्ग आत्मविश्वास प्रबल रखे, क्योंकि आत्मशक्ति बढ़ने से कठिन कार्यों को भी सरलता से कर पाएँगे। युवा वर्ग, आज के दिन अपने दिल की बात मित्रों से शेयर करते हुए नज़र आएँगे। उम्मीद है कि इसके बाद आप काफ़ी हल्का महसूस करेंगे। नकारात्मक ग्रहों की स्थिति जीवन साथी या बिज़नेस पार्टनर के साथ आपका विवाद करा सकती है, इस ओर सचेत रहें। सेहत की दृष्टि से तनाव से दूर और मन को शांत रखें, क्योंकि बेवजह की चिंता स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकती है। मकर मकर राशि के लोग काम करने के तरीके और आइडिया से बॉस का दिल जीतने में सफल होंगे। जो लोग स्टेशनरी का काम करते हैं, उन्हें किसी बड़ी अकादमी में माल सप्लाई करने का आर्डर मिल सकता है। युवा वर्ग को महत्वपूर्ण ज्ञान को धन से ऊपर रखना है, क्योंकि ज्ञान भी एक तरह का लाभ है। परिवार में धार्मिक कार्यक्रम होने की संभावनाएँ बन रही हैं। ऐसे में बिना किसी देरी के धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन कर लेना चाहिए। जिन लोगों को अक्सर कमर में दर्द बना रहता है, उन्हें उन्हें घरेलू उपचार की जगह एक बार डॉक्टर से परामर्श ले लेना चाहिए। कुंभ। कुंभ राशि के लोग कार्यस्थल पर सभी से प्रेम और व्यवहार बनाकर रखें, साथ ही दूसरों की मदद भी करें। व्यापारिक योजनाएँ को बनाते समय बाहरी व्यक्ति शामिल न हो या उस जगह मौजूद न हो, इस बात का ध्यान रखें। नृत्य और गायन में रुचि रखने वाले युवाओं को प्रतिभा दिखाने का पूरा मौका मिलेगा। आपको भी मौके का फ़ायदा उठाते हुए अपना अच्छा प्रदर्शन देना है। यदि संतान की रिश्ते की बात चल रही है तो जल्दबाजी न दिखाएँ, जाँच पड़ताल किए बिना रिश्ते के लिए हाँ न कहें। ग्रहों की स्थिति को देखते हुए आज का दिन स्वास्थ्य के लिए लिहाज से सामान्य रहेगा। मीन मीन राशि के सरकारी नौकरी पेशा। लोगों को ऐसे कामों से बचना चाहिए जिससे पद प्रतिष्ठा पर आँच आए। आर्थिक स्थिति को ध्यान में रखते हुए व्यापारिक वर्ग के लिए आज का दिन अच्छा है, क्योंकि डूबी हुई रकम वापस मिल सकती है।
ग्रहों की स्थिति को देखते हुए युवा वर्ग जिन मानसिक समस्याओं से घिरे हुए थे, उसमें राहत मिलने वाली है। माता पिता के प्रति आपके जो भी दायित्व हैं, उसे ईमानदारी से निभाएँ, उनकी सेवा के साथ जरूरतों का ख्याल रखें। सेहत में बहुत अधिक मिर्च मसाले वाले खाने से परहेज करना है, खास तौर से उन लोगों को जिन्हें कब्जियत की दिक्कत है, क्योंकि पाइल्स की समस्या हो सकती है। नोट। दोस्तों, ऐसे ही रोज दैनिक राशिफल जानने के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़े।